एस याखब दो है रता है इसके सुपर फोर मुकाबले में पाकिस्तान के खिलाब जो भारत का मुकाबला हो गया है और पाकिस्तानी टीम अब भी जही सदमे मैं है दोस्तों आपको बता दें किस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया पाक पाकिस्तानी टीम गिना बोल खेले इसमेच को रद कर दिया गया था और दोनों तीमों के बीच एक एक पॉइंट बहारत दिया गया था वहीं पर बात करें दोस्तों भारती टीम का अगला मेचकात उसका नेपाल से मुकबला हुआ था जिसमें की फिर से भारिस ने खलल डाला था जिसका मुकबला टाय तो नहीं हुआ दोस्तों लेकिन भारती टीम को तैस ओवर में 145 अनका टार्गेट मिला जिस आप जीत दिलबाया था और वहीं पे पाकिस्तानी टीम जहां पे जीत के आ रहा है वहां पे भारती टीम भी जीत के साथ अपना मोनोगन उचा करके आ रहा है लेकिन दोस्तों सबसे बड़ा महा मुकबला इस बात से है क्योंकि एसया कपकर सुपर फोर मुकबला सुरू हो प्लेंग 11 का जैसा कि आप लोग को पता है कि इन डोंडोर प्रैक्टिस सेशन चल रहा था जहां पे की रोहिस सर्माहार्दिक पान्या सुर्य कुमार यादव के सहीद सभी कवल्लेवाजों का पर्यास करवाया जाता था प्रैक्टिस करवाया जा रहा था दोस्तों आपको पता दे कि राहूल ड्रेविट कोच अपने सामने में खड़े रह करके सभी को प्रैक्टिस सेशन के दोरान अभ्यास करवाते हुए नजर आये थे क्योंकि राहूल ड्रेविट का ये मानना है कि सभी बल्लेवाज फिट रहेंगे तो और फिट होने के बाद कोई भी हिस्सा ले सकता है दोस्तों आपको बता दे कि जो लाश्ट प्लेंग 11 नेपाल के खिलाब के लाथा वही प्लेंग 11 टीम इंडिया पाकिस्तान के खिलाब भी उतरेंगी तो दोस्तों इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइकर करके चैनल को ट्रैप कर लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए लव यू और बाई